हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABP live app.
पांच जनवरी को JNU में हुई हिंसा का विरोध थमने का नाम नहीं ले रहा है। बैनर पोस्टर के साथ JNU छात्र संघ के लोगों ने दिल्ली में मंडी हाउस से जंतर मंतर तक मार्च निकाला, जहां प्रदर्शनकारी पुलिस से भिड़ गए।
दिल्ली पुलिस के हाथ में चोट के निशान हैं। साउथ वेस्ट दिल्ली के डी सी पी इंकित प्रताप सिंह को किसी ने घायल कर दिया है। उन्हें ये चोट तब लगी जब प्रदर्शनकारी JNU हिंसा और फीस बढ़ोतरी के खिलाफ विरोध कर रहे थे। पुलिस दावा कर रही है कि प्रदर्शनकारियों में से किसी ने उन्हें दांत से काट लिया। विरोध कर रहे छात्र राष्ट्रपति भवन तक मार्च निकालना चाहते थे, लेकिन पुलिस ने जब उन्हें रोका तो दिल्ली के विजय चौक के पास हंगामा मच गया। इससे पहले JNU छात्र संघ ने बैनर पोस्टर के साथ मंडी हाउस से जंतर मंतर तक मार्च निकाला। छात्र राष्ट्रपति भवन तक मार्च ले जाना चाहते थे, लेकिन पुलिस ने उन्हें इजाजत नहीं दी।
आपको डायलॉग करना है तो हम डायलॉग करने के लिए तैयार हैं। आप कैंपस के अंदर आइए और देखिए कि साबरमती के हॉस्टल रेसिडेंट्स क्या फेस कर रहे हैं। आप देखिए, आपको डायलॉग करना है तो आप डायलॉग चिंतामणि महापात्रा और रजिस्ट्रार से कर सकते हैं, लेकिन आप डायलॉग कर रहे थे इतने दिन से। सत्तर दिन के डायलॉग के बाद हम लोगों को मारपीट किया गया, हमारे साथ गुंडे भेजे गए।
JNU छात्र संघ के छात्र ने कनॉट प्लेस पर भी जमकर विरोध किया, लेकिन रात होते होते ही छात्र अपने कैंपस में लौट गए। JNU छात्र संघ लगातार हिंसा करने वाले छात्रों के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहा है, लेकिन पांच दिन बाद भी दिल्ली पुलिस के हाथ खाली हैं। उधर हिंसा की जांच के लिए JNU के VC ने एक कमेटी बनाई है। सुबह ग्यारह बजे एच आर डी सचिव अमित खरे ने VC जगदीश कुमार को मीटिंग के लिए बुलाया है। दोपहर तीन बजे मानव संसाधन मंत्रालय के सचिव छात्रों के साथ बैठक भी करेंगे।
पिछले काफी दिनों से, करीब सत्तर दिनों से ये विवाद चल रहा है, जो कि कई मुद्दे हैं छात्रों के। आज भी वो आए थे, छात्र संघ भी आया था और टीचर्स एसोसिएशन भी, मैंने बात की है। और एक प्रयास ये है कि जो संवादहीनता दिख रही है विश्वविद्यालय प्रशासन और छात्रों के बीच में, तो सचिव के रूप में मेरा प्रयास है कि दोनों को इस संवादहीनता को पाटते हुए कुछ आगे बढ़ा जाए।
लेफ्ट और कांग्रेस पहले से ही JNU के VC पर सवाल खड़े कर रही है।
क्योंकि मांग क्या है? अभी आप सुन रहे थे कि वाइस चांसलर को इस्तीफा देना होगा। इस्तीफा नहीं, इस वाइस चांसलर को बर्खास्त करना होगा इस सरकार को, और इज्जत से इस्तीफा दे के नहीं भाग सकता वो। तीन घंटे ये नकाब पहने गुंडों को लाठियों से वो पूरा मार पिटाई करने दिया कैंपस के अंदर। पुलिस तैनात खड़ी थी, पुलिस तैनात खड़ी थी, लेकिन उसको बुलाया नहीं।
और ये भी बिल्कुल साफ हो गया है कि जब तक ये कुलपति वहां रहेंगे अपने पद पर, JNU में सामान्य स्थिति बनने की कोई गुंजाइश नहीं है। इस कुलपति का त्यागपत्र लेना जरूरी है सरकार को।
अब JNU के VC के खिलाफ सवाल बीजेपी से भी उठने लगे हैं। बीजेपी के वरिष्ठ नेता मुरली मनोहर जोशी ने तो VC का इस्तीफा तक मांग लिया है। यही सवाल ABP News ने JNU के VC से भी पूछा था कि क्या आप इस्तीफा देंगे। Vice chancellor M Jagdish Kumar इस सवाल का सीधा जवाब देने से बचते रहे।
जिम्मेदारी को लेते हुए इस्तीफा देने की पेशकश की या करेंगे या ऐसी बात सोच रहे हैं आप?
You see, whatever happens in the university, as J N U administration, we are responsible to maintain law and order. We are responsible to provide every facility to our students and faculty, and we are doing it uh, with full responsibility, and we will continue to do it.
Mister Vice Chancellor sir, मैं आपसे यही जानना चाहता हूं कि will you resign और have you thought of something like that?
मैं बताया आपको, हम जो करेंगे मैं आपको बताया, ठीक है, हम जो करेंगे that is for the welfare of this university.
आपको JNU हिंसा को लेकर बीजेपी के तीन नेताओं का भी बयान सुनना चाहिए।
हीरोइन को तो अपना डांस करना चाहिए बॉम्बे में बैठ के, वहां पे JNU में क्यों जाना चाहिए उसको, मेरी समझ में नहीं आ रहा है। तो इस प्रकार के दर्जनों लोग हो गए हैं जो एक्टिविस्ट कहलाते हैं, आर्टिस्ट कहलाते हैं, जो भी हैं, वो ऐसी जगह जाके जहां सिर्फ पढ़ना एक ही ध्येय होना चाहिए लोगों का। राजनीति करना है तो राजनीति में आओ, चुनाव लड़ो, और चुनाव लड़े भी हैं लोग, पता चला है कहाँ तीसरे नंबर रहे, बेगूसराय से चुनाव लड़े तीसरे नंबर रहे।
JNU में जो भी हुआ है वो गलत हुआ है। आप किसी भी आइडियोलॉजी के हो, किसी भी विंग के साथ जुड़े हो, क्या कोई भी आपकी सोच हो, अल्टीमेटली यूनिवर्सिटीज़ बच्चों का भविष्य बनाने की जगह है, बिगाड़ने की जगह नहीं है। जिसने भी ये किया है और जहाँ से भी ये शुरुआत हुई है, जहाँ से भी ये शुरुआत की गई है, जिसने भी ये वायलेंस फैलाने की कोशिश करी है, इनके साथ कड़ी से कड़ी, इनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए। जिस भी विंग के छात्रों ने ये किया है, पूरी कड़ी से कड़ी सज़ा मिलेगी, कोई ही भी हो, कोई भी हो।
चाहे वो बीजेपी के विंग हो, आर एस एस के विंग, कोई भी हो। पर मैं इस देश में सबका एक फ्रीडम है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। दीपिका जी वहाँ पे क्यों गई है और क्या समर्थन किया ये मुझे पता नहीं है, लेकिन जहाँ तक वहाँ जो हिंसा हुई है उसको हम बहुत ही दुख की बात है और ये खंडन करते हैं।
लेकिन JNU हिंसा को लेकर सबसे ज्यादा दिल्ली पुलिस की भूमिका पर सवाल उठे हैं, क्योंकि अभी तक पुलिस आरोपियों की पहचान नहीं कर पाई है, जबकि नकाबपोशों के बीच भी कई ऐसे चेहरे थे जिन्होंने कोई मास्क नहीं लगाया था। फिर भी दिल्ली पुलिस उनकी शिनाख्त नहीं कर पा रही है। कम से कम उन नौ लड़कों को तो आसानी से पहचाना जा सकता है।
देखिए, JNU में जो हिंसा हुई उसके विरोध में कई जगह प्रदर्शन हुए और इस दौरान फ्री कश्मीर वाला एक पोस्टर भी कई जगह दिखाई दिया। सबसे पहले मुंबई में, अब इसका विवाद पहुंच गया है कर्नाटक। ये रिपोर्ट देखिए।
ये देखिए, फ्री कश्मीर का ये पोस्टर एक प्रदर्शनकारी ने हाथ में ले रखा है। बाकी साथी JNU हिंसा के विरोध में नारे लगा रहे हैं। कर्नाटक के मैसूर में मैसूर यूनिवर्सिटी के छात्रों ने जब JNU के विरोध में प्रदर्शन किया तो हाथों में बैनर पोस्टर, सरकार के खिलाफ नारेबाजी थी। लोग सड़क पर आग जलाकर विरोध कर रहे थे। यूनिवर्सिटी ने अब इस विरोध प्रदर्शन और कश्मीर फ्री पोस्टर को लेकर प्रदर्शन करने वालों के खिलाफ नोटिस जारी किया है।
University of Mysore, we have issued uh, you know notices to the concerned uh, organizations, and uh, we have uh, also complained with the police uh, against uh, the above uh, organizations and issued a notices to the Research Scholars Association, University of Mysore.
कुछ इसी तरह के पोस्टर मुंबई में भी JNU हिंसा के विरोध में प्रदर्शन के दौरान दिखे थे। मामला सामने आने के बाद मुंबई पुलिस ने एफ I R भी दर्ज की थी।
अब बात दीपिका पादुकोण की फिल्म छपाक की कर लेते हैं जो आज रिलीज हो रही है। लेकिन JNU हिंसा के विरोध में दीपिका के शामिल होने के बाद उनकी फिल्म के विरोध और समर्थन में राजनीति भी गर्मा गई है।
मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और पुदुचेरी की सरकार दीपिका की फिल्म छपाक के समर्थन में आ गई है। इन तीनों राज्यों में फिल्म को टैक्स फ्री कर दिया गया है। उधर समर्थन तो यूपी के मुजफ्फरनगर में फिल्म के खिलाफ ए बी वी पी के छात्रों का प्रदर्शन। छपाक के विरोध में ग्रैंड प्लाजा मॉल पर नारेबाजी की गई और दीपिका पादुकोण का पुतला फूका गया।
दीपिका पादुकोण JNU में टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ में जाकर अपनी फिल्म का प्रमोशन कर रही थी। वो किसी और के साथ चली जाती या निर्भया जो कांड हुआ था उसके जो आरोपी हैं उन्हें सजा होने वाली है, तो निर्भया के घर पर जाकर उनके परिवार का सुख दुख पूछती, उनके साथ खड़ी होती तो हमें ज़्यादा अच्छा लगता।
अब देखिए मध्य प्रदेश में फिल्म के समर्थन के लिए कांग्रेस की छात्र इकाई एन एस यू आई का बंदोबस्त। कटनी में एन एस यू आई ने फैसला किया है कि वो छात्रों को मुफ्त में शो दिखाएगी। इसके लिए एन एस यू आई के कार्यकर्ता बाकायदा पहले से टिकट भी खरीद रहे हैं।
हमारा पहला शो फ्री करने का मुख्य उद्देश्य ये है, जिस प्रकार JNU में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के लोग और आर एस एस के लोगों ने पत्थरबाजी कर कर वहाँ के शिक्षकों को और वहाँ के छात्रों को घायल किया है, बुरी तरीके से वहाँ के छात्र छात्राएं घायल हुए हैं, तो उनका समर्थन करने, उन छात्रों को देखने, उनकी पीड़ा को समझने मशहूर फिल्म अभिनेत्री दीपिका पादुकोण जी ने ये जो साहस किया है, इस साहस को भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन सलाम करती है, कांग्रेस पार्टी साहस को सलाम करती है।
मध्य प्रदेश में फिल्म छपाक को राजनीतिक समर्थन मिला है। कमलनाथ सरकार ने फिल्म को टैक्स फ्री कर दिया है। सी एम कमलनाथ ने कहा कि एसिड अटैक पीड़ित की कहानी है, इसलिए फिल्म को फ्री किया।
सर जाना सही था दीपिका
बिल्कुल सही था। मैं तो कहता जो जाए सही है। किसी को क्या अपने देश में किसी चीज की रोक होनी चाहिए? कोई कहा जाए तो उसकी आलोचना करते रहे हम। दीपिका पादुकोण ने अपनी मन, मंशा से गई, इसकी आलोचना क्यों कोई करे? मुझे कोई चिंतित हो क्यों? मुझे ये बात समझ नहीं आती। कोई भी जाए।
कमलनाथ ने फिल्म छपाक के बहाने JNU हिंसा पर सवाल खड़े किए तो मध्य प्रदेश से बीजेपी के नेता दीपिका के JNU जाने पर विवादित बयान दिया।
हीरोइन को तो अपना डांस करना चाहिए बॉम्बे में बैठ के, वहां पे JNU में क्यों जाना चाहिए उसको, मेरी समझ में नहीं आ रहा है। तो इस प्रकार के दर्जनों लोग हो गए हैं जो एक्टिविस्ट कहलाते हैं, आर्टिस्ट कहलाते हैं, जो भी हैं, वो ऐसी जगह जाके जहां सिर्फ पढ़ना एक ही ध्येय होना चाहिए लोगों का। राजनीति करना है तो राजनीति में आओ, चुनाव लड़ो।
बीजेपी से ही दीपिका के JNU जाने पर दो अलग अलग तरह की प्रतिक्रिया आई।
उनके पास पूरा राइट है उधर जाने का और उन्होंने किया। अगर वो इमोशनली उस प्रोटेस्ट के साथ जुड़ी हैं, बिल्कुल डेमोक्रेसी है, हर इंडिविजुअल के पास उसका राइट है। लेकिन I hope and I pray कि उन्होंने ये पी आर के लिए नहीं किया। अगर उन्होंने पी आर के लिए नहीं किया, फेयर इनफ, लेकिन मैंने जैसे आपको बोला ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। मेरे को और ज़्यादा खुशी मिलती कि अगर वो निर्भया के पेरेंट्स से भी मिलती।
इस देश में सबका एक फ्रीडम है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। दीपिका जी वहाँ पे क्यों गई है और क्या समर्थन किया ये मुझे पता नहीं है, लेकिन जहाँ तक वहाँ जो हिंसा हुई है उसको हम बहुत ही दुख की बात है और ये खंडन करते हैं।
छपाक पोस्टर का मतलब सिर्फ ये है कि आप हिंदुस्तान में तमाम महिलाओं के सम्मान में उनको सशक्त करने के लिए ऐसा एक व्यवस्था बनाइए, ऐसी एक व्यवस्था दीजिए जिसमें लगे कि हमारे समाज को सशक्त बनाया जा रहा है, हमारा समाज महिलाओं के प्रति सशक्त है।